Hello everyone, welcome to Mission Gurukul. Mission Gurukul के क्वेश्चन आंसर सेशन में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा जो video होने वाला है उसमें हम लोग फोकस करेंगे यूपीएससी इंटरव्यूज़ के बारे में और हम लोग देखेंगे कैसे EPFO, CAPF और सिविल सर्विसेज के interview कंडक्ट होते हैं और उनमें क्या मेजर डिफरेंसेस हैं। मेरा फोकस जो इस video में होगा वो फोकस ज़्यादा से ज़्यादा EPFO और CAPF exams के interview पे होगा, क्योंकि सिविल सर्विसेज के ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस एंड चैनल्स अवेलेबल हैं, वहाँ से आप लोग जानकारी ले सकते हैं। लेकिन EPFO और CAPF का जो है वो जानकारी कम अवेलेबल है और मैं इन तीनों interview में अपीयर कर चुका हूँ, तो मैं इनको कंपेयर करके आपको बताऊंगा। मेरा मानना ये था कि ये video जो हम लोग बना रहे हैं, अगर आप लोग जो रिटन टेस्ट है उसको, उसको क्वालिफाई कर लेते उसके बाद बनाते तो ज़्यादा बेटर होता, लेकिन बहुत लोगों की क्वेरीज और रिक्वेस्ट आ रही थी तो सोचा चलो video बना देते हैं, जिनको बाद में देखना होगा क्वालिफाई करने के बाद में वो बाद में देख लेंगे, जिनको अभी देखना है थोड़ा सा जिज्ञासा होते रहता है सारे स्टूडेंट्स में तो अभी भी देख लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना video. जिनको क्वेरीज और डाउट्स हो रहे हैं वो अपने कमेंट सेक्शन में डालते रहें। हम लोग अगर ये video लाइव चल रही है तो लाइव में हम लोग इसको एड्रेस कर देंगे, और अगर ये video आप बाद में देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके इसको छोड़ दें, हम लोग उसको एड्रेस कर देंगे जल्द से जल्द जब भी टाइम मिलेगा। तो यूपीएससी के जो इंटरव्यूज़ हैं ये तीनों मोस्टली सिमिलर होते हैं और इनमें जो कोई भी यूपीएससी के interview के तीन एस्पेक्ट्स होते हैं, यानी तीन चीज़ें मेनली होती हैं उसमें। एक तो document verification, एक interview होता है और एक Medical होता है। लेकिन Medical को मैं क्लैरिफाई कर दूं कि EPFO का जो Medical होता है वो आपके सिलेक्शन के बाद होता है, यानी आपका रैंक लिस्ट बन जाएगा उसके बाद होगा, यानी सिलेक्शन के पोस्ट होता है। CAPF का interview आपका इंटर सॉरी CAPF का Medical जो होगा वो आपका सिलेक्शन के पहले यानी interview के पहले होगा, तो interview के प्री होगा, ठीक है, interview के प्री होगा, यानी आप जब उसका फिटनेस टेस्ट देने जाएंगे उसके साथ ही Medical होता है और ये सबसे ज़्यादा टफ होता है। इसका interview आप मान के चलिए सबसे ज़्यादा टफ है, ये उससे थोड़ा सा लेस टफ है, यानी बहुत ही ज़्यादा मान लीजिए यूपीएससी सिविल सर्विसेज के Medical में रेयरली ही कोई डिस्क्वालीफाई होता है, तो ये वेरी ये लेस टफ और ये सबसे ज़्यादा कम टफ है।
सबसे ज़्यादा कम टफ इन द सेंस क्योंकि ये आपका जो जहाँ पे पोस्टिंग होने वाली है, जहाँ पे आपका सिलेक्शन होने के बाद आप ज्वाइनिंग करेंगे, तो वहाँ पे आपको Medical सर्टिफिकेट अपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट जो आपके हॉस्पिटल है वहाँ से बनवा के जमा करना होता है। तो Medical एस्पेक्ट तो ख़त्म हो गया और सिविल सर्विसेज का जो Medical होता है वो Interview का, Interview के साथ ही होता है, तो वो इसलिए हमने इसको यहाँ पे इंक्लूड कर लिया था। तो Interview, अब बाकी जो दो एस्पेक्ट्स हैं, document verification और Interview, जो मेनली जो Interview कंडक्ट होता है उस पे हमारा आगे का video फोकस्ड रहेगा। तो सबसे पहले चलते हैं document verification की तरफ, लेकिन document verification की तरफ जाने से पहले एक क्वेरीज रहता है कि कहाँ पे Interview होता है। तो ये मैंने ये गूगल मैप से ये आपका मैप डाउनलोड किया है। यूपीएससी जो आप जाएंगे तो ये रोड के थ्रू ही जाएंगे, यहीं पे आपको ऑटो वाले या कार वाले या टैक्सी वाले जो भी हैं यहीं पे उतार देंगे। यहाँ पे तीन गेट्स हैं एक्चुअली। यहाँ पे ये फर्स्ट गेट है, मान लीजिए ये दूसरा गेट है और ये तीसरा गेट है। ठीक है, आपकी एंट्री इस गेट के थ्रू होगी, यहाँ से आपकी एंट्री होगी। इस बिल्डिंग में आपके जो एग्ज़ाम्स हैं, मेनली जो एग्ज़ाम्स है वो यहाँ पे कंडक्ट होते हैं और यहाँ भी कुछ एग्ज़ाम्स कंडक्ट होते हैं। जैसे मैं फॉरेस्ट सर्विसेज का मेंस दे रहा था तो मेरा इस बिल्डिंग में Exam कंडक्ट हुआ था। और साथ ही साथ यहाँ पे म्यूज़ियम भी है, तो म्यूज़ियम से में जो फ़ोटोज़ लगे हैं उससे मैंने ये थ्री डी बिल्डिंग का ये इमेज उठाया है। ठीक है, तो ये थ्री डी बिल्डिंग है, यहाँ से आपकी एंट्री होती है और आपको यहाँ पे बिठाया जाता है। तो आप यहाँ पे जब एंट्री करेंगे तो गार्ड आपसे साइन वगैरह आपसे एंट्री करवा लेंगे, आपका Interview लेटर का फ़ोटो वो लोग देखेंगे उसके बाद और उससे नाम आपके फ़ोटो आईडी से टैली करेंगे। तो सबसे पहली डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर्ड होती है दैट इज़ फ़ोटो आईडी। आप फ़ोटो आईडी और Interview लेटर तो वो लेके ही जाइए, उसी के बेसिस पे आपकी एंट्री होती है। जब आपकी एंट्री हो जाएगी तो आपको इस बिल्डिंग में यहाँ पे आपके सारे जो इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स हैं वो सारे जमा करवा लिए जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट जमा करवा लिए जाएंगे और उसके बाद ये जो बिल्डिंग है आप थ्री डी बिल्डिंग में देख सकते हैं, यहाँ पे आपको बिठा दिया जाएगा और यहाँ पे आप जब बैठे रहेंगे तो उसके बाद आपको एक ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाएगा। तो उसको हम लोग डिटेल में अब document verification का प्रोसेस देखते हैं। Interview लेटर किस फॉर्मेट में होता है, ऐसे आपका Interview लेटर आता है, EPFO का मैंने यहाँ पे डाल दिया है, उसमें आपको बता दिए जाएंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे जमा करने हैं, वो हमने यहाँ पे डिटेल में लिख रखे हैं। तो सबसे पहले आपको ग्रुप में बांट दिया जाएगा और यहाँ पे डिफरेंट टेबल्स बने होंगे और सारे टेबल पे चार पांच जो स्टूडेंट्स हैं वो आपके चार पांच स्टूडेंट्स होंगे वहाँ पे।
तो वो चार पांच जो स्टूडेंट्स होंगे उनसे सारे ये डॉक्यूमेंट्स ले लिए जाएंगे। और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे उसमें एक सबसे पहले डैफ, अगर आप CAPF का Interview देने गए हैं तो उसमें डैफ होता है, that is known as detailed application form. अगर आप EPFO का Interview देने जा रहे हैं तो वहाँ पे आपका ने जो, अ, फॉर्म भरते समय जो एप्लीकेशन फॉर्म जमा किया है वही आपका डैफ हो गया, वही आपका डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म होगा। और जिनके पास ये नहीं है उनके पास बाद में अपॉर्चुनिटी दी जाएगी आफ्टर, अ, जो रिटन Exam ये डाउनलोड करने का, तो वो एप्लीकेशन फॉर्म सबसे पहला डॉक्यूमेंट ये आपको रख लेना है। हालांकि ये डॉक्यूमेंट आपसे मांगा नहीं जाता है, लेकिन ये डॉक्यूमेंट आपको होना चाहिए और ये बाद में अपॉर्चुनिटी दी जाती है फिर से डाउनलोड करने के लिए। दूसरा फॉर्म होता है आपका अटेस्टेशन फॉर्म। ये दो तीन पेज का अटेस्टेशन फॉर्म होता है, उसमें आपके सारी डिटेल्स भरने होती है कि आपका होम टाउन कहाँ है, आपका बर्थ कहाँ हुआ है, आपके फादर्स नेम क्या है, वो क्या करते हैं, उनका इनकम क्या है, आपका मदर्स नेम, बहुत सारी आपकी पर्सनल डिटेल्स होती है। वो भर के आपको पहले तो इसको साइन करवाना होता था गैजेटेड ऑफिसर से, अब आप इसको साइन खुद से सेल्फ अटेस्ट कर सकते हैं। जब मेरा हुआ था उस समय ही ये रूल्स में चेंजेस हो चुके थे और ये अटेस्टेशन फॉर्म में आप सेल्फ अटेस्ट कर सकते हैं आप। और ये आपका अटेस्टेशन फॉर्म आफ्टर से जो आप रिटर्न क्वालिफाई कर लेंगे तो उसके बाद आपको Interview जो लेटर होता है उसके साथ अवेलेबल होता है डाउनलोड करने के लिए। उसके अलावा आपको फ़ोटोज़ लेके जाने होते हैं, उसमें पाँच से छः फ़ोटोज़ आप लेके जाइए। एज प्रूफ के लिए, एज प्रूफ के लिए आपको बर्थ सर्टिफिकेट या फिर आप टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट जो मोस्टली लोग जमा करते हैं वो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होता है। और साथ ही साथ एजुकेशन प्रूफ के लिए अगर आप आपके Exam में मिनिमम क्राइटेरिया जो, जो भी जो हमने तीन Exam से डिस्कस किए उसमें मिनिमम क्राइटेरिया आपका ग्रेजुएशन है, तो आपका ग्रेजुएशन का पासिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये, ये चार डॉक्यूमेंट्स आपके मैंडेटरी हैं, ठीक है। ये चार डॉक्यूमेंट्स आपको मिनिमम तो लेके जाने ही हैं, ये चार डॉक्यूमेंट्स आप लेके जाइए। उसके अलावा अगर आपने हायर डिग्रीज काफ़ी भर रखी है उसमें कि हमारे, हमने लॉ भी कर रखा है, साथ ही साथ आपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दे रखा है और या फिर दे रखा है कि हम गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हैं तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, या फिर आपने कोई कैटेगरी में भरा है ओबीसी, एससी, एसटी, ये तो वो आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट। अगर आपने पीएच कोटा भरा है तो आपकी पीएच सर्टिफिकेट। ये सारे लोगों के लिए नहीं है, लेकिन जिन लोगों ने जो भी भरा है, अगर आपने सिर्फ हायर डिग्री भरी है तो आपको हायर डिग्री की सर्टिफिकेट, अगर आपने सिर्फ एक्सपीरियंस भरा है, अगर आपने ये सारी चीज़ें भरी है तो ये सारे चार पांच सर्टिफिकेट्स और आपको लेके जाने होंगे। तो ये सारी चीज़ें आप टेबल पे बैठे होंगे, आपसे सारे डॉक्यूमेंट्स आपको एक सीक्वेंस वाइज वो लोग कलेक्ट कर लेंगे और उसको जाके अपने एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में उसको वेरीफाई करेंगे।
जब वेरीफाई हो जाएगी ये बात तो उसके बाद आपका एक रोस्टर निकल के आएगा, ठीक है। और ये जो जैसे पांच ग्रुप में बटे हुए हैं, ज़रूरी नहीं है कि उस वो रोस्टर उस टाइप का ही हो, और रोस्टर जो होगा वो आपका डिवाइडेड होगा। लेट से कि पांच बोर्ड बैठ रही है यूपीएससी की, तो उसमें आपका नेम्स होगा ऐसे पांच पांच, ये पांच बोर्ड्स हो गए, board number one, board number two, board number three. इसमें आपको नंबर दे दिया जाएगा कि चलिए आपका ये नंबर है, आपका इस बोर्ड में है, जब आपका नाम बुलाया जाएगा तो आप चलिएगा हमारे साथ और आपकी interview होगी। तो ये तो यहाँ से आप बैठे हुए हैं इस बिल्डिंग में, आपका सारा काम यहीं पे हो रहा है। इसी के बिल्डिंग के अंदर अंदर आपको जाना है, यहाँ पे केबिन्स बने हुए हैं और यहीं केबिन्स में आपके interview होते हैं। तो हमने देख लिया document verification. सबसे पहले इसमें क्वेश्चन आता है कि हमारे पास कास्ट सर्टिफिकेट पुराना है, ओल्ड है, या फिर जो आपका जो नेम है वो टैली नहीं कर रहा है दो सर्टिफिकेट में, या फिर और भी बहुत सारे जो क्वेश्चंस आते हैं इसमें, तो आपको डर कि हम लेट्स से हम कोई सर्टिफिकेट भूल गए घर पे, तो उसमें डरने की बात नहीं है। आप अगर कोई सर्टिफिकेट नहीं भी लेके जाइएगा तो आपको interview के लिए रोका नहीं जाएगा। आपको interview के लिए कभी यूपीएससी नहीं रोकता है। आपसे एक सेल्फ डिक्लेरेशन लेगा, सेल्फ डिक्लेरेशन कि आपको एक वीक का या दो वीक का टाइम दिया जाता है, ठीक है, और उसमें आप ये जो डॉक्यूमेंट्स आपने अभी नहीं जमा किए या जो इनकरेक्ट जमा किए हैं या फिर ओल्ड डॉक्यूमेंट्स जमा किए हैं, उस टाइम में आप उसको जमा कर दीजिएगा, तब आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो सही माना जाएगा। तब तक जब तक आप ये डॉक्यूमेंट्स नहीं जमा करते हैं तब तक अगर आप क्वालिफाई भी करते हैं तो आपका सिलेक्शन प्रोविजनल माना जाएगा। तो ये तो बातें हो गई आपकी document verification में। इसमें अगर कोई भी डाउट आपका है तो आप कमेंट करके नीचे बता दें। उसके बाद हम लोग अब चलते हैं रियल interview के एस्पेक्ट पे। जैसे आपको बुला लिया गया तो आप जब चाहेंगे तो ये फॉर्मेट होता है। यूपीएससी के कोई भी interview में आप देखेंगे कि एक चेयरमैन होते हैं जो कि यूजुअली यूपीएससी के बोर्ड मेंबर होते हैं, और साथ ही साथ उसमें अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज में जा रहे हैं या फिर CAPF में जा रहे हैं तो चेयरमैन के अलावा चार मेंबर्स होते हैं और आपको यहाँ पे बैठने के लिए बोला जाता है। तो you sit here and there are four members. अगर आप EPFO का interview देने जाएंगे तो जैसा पिछली बार हम लोगों का interview हुआ था तो one chairman प्लस थ्री मेंबर्स थे, ठीक है। और अंतर क्या है इसमें, अगर सीए सिविल सर्विसेज का देने जाएंगे आप तो Interview का टाइमिंग यूजुअली 30 टू 40 मिनट्स होता है। CAPF का भी आप देने जाएंगे तो यूजुअली टाइम 30 मिनट्स का होता है। लेकिन जो आप EPFO का Interview देने जाएंगे तो यूजुअली टाइम थोड़ा कम होता है और वो डिपेंड करता है आपका Interview कैसा जा रहा है। यूजुअली आपका 20 मिनट तक का भी हो सकता है, 30 मिनट्स का भी हो सकता है और आपका 10 मिनट में भी Interview ख़त्म हो सकता है। तो ये सारी बातें हो गई। उसके बाद अब बोर्ड मेंबर्स पे डिस्कशन कर लेते हैं। एक जो हमारे हो गए वो तो चेयरमैन होंगे, they will start with your interview और वो आपके Interview से स्टार्ट करेंगे। और वो आपका, उनके पास क्या होगा, आपका डॉजियर होगा, यानी आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म भर के दिया है वो उनके पास होता है। तो आपको डिटेल स्टडी कर लेना है। आपने जो हॉबीज़ भरी है वो सारे Exam में होते हैं, हॉबीज़ भरी है तो क्वेश्चंस क्या कहाँ कहाँ आते हैं, आपने जो हॉबीज़ भरी है, आपकी जो क्वालिफिकेशन है, यूजुअली क्वेश्चंस यहीं से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। क्वेश्चंस यहीं से स्टार्ट होते हैं, सिर्फ इन्हीं पे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन क्वेश्चंस यहीं से स्टार्ट होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए ये डिटेल में और इनको डिटेल में स्टडी करना है। और साथ ही साथ जो पिछली बार के जो आपके जो ट्रांसक्रिप्ट हैं इंटरव्यूज़ के बहुत सारे, वो मैं बाद में जब आप लोगों का हो जाएगा सिलेक्शन रिटर्न में तो वो कंपाइल करके सर्कुलेट कर देंगे, तो एक टाइप से आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे यूजुअली इंटरव्यूज स्टार्ट होते हैं। तो ये तो हो गई बातें स्टार्ट होने की। उसके बाद अब देखते हैं एक एक करके मेंबर्स पे क्वेश्चन। उन लोगों का यूजुअली जो, जो मैंने नोटिस किया था EPFO में, यूजुअली वो प्री डिफाइंड था कि एक जो मेंबर थे वो EPFO रिलेटेड क्वेश्चंस और वो नोट्स बना के लाए, नोट्स भी होता है उनके पास, ठीक है ना, उनके पास लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस थे। आप ऐसा समझ लीजिए कि लिस्ट ऑफ 20-30 क्वेश्चंस वो बना के लाए थे EPFO के बारे में, और एक मेंबर तो EPFO के बारे में आपसे पूछेंगे ही पूछेंगे, और ये एक्सेप्शन नहीं है। और ये इसलिए आपको ईपीएफ एक्ट के बारे में और उसके साइट के बारे में, उसके रीसेंट प्रोविजंस, ये आपको पता होने चाहिए। अगर आप CAPF का Interview देने जा रहे हैं तो CAPF में आपको CAPF से रिलेटेड आपके एक मेंबर क्वेश्चंस पूछेंगे ही पूछेंगे। उसके अलावा जो जैसे चार मेंबर्स हमने बताया, कभी-कभी एक साइकोलॉजिस्ट भी होते हैं, हालांकि वो मैंडेटरी नहीं होते हैं, और वो आपके जो बिहेवियर है वो उसको ऑब्जर्व करते हैं और वो यूजुअली दिस पोजीशन या दिस पोजीशन में बैठे रहते हैं। एक मेंबर होंगे जो आपकी, देखिए ये सीक्वेंस जो मैं बता रहा हूँ ये फिक्स्ड नहीं है, ये ऐसा नहीं है कि आपसे एक ही मेंबर हो सकता है, आपके चेयरमैन ही EPFO से रिलेटेड क्वेश्चन पूछें, आपके मेंबर सारे मेंबर्स EPFO से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे। हो सकता है कि आपके जो मेंबर वन टू थ्री हैं वो EPFO से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे। उसके अलावा जो आपके एक मेंबर होते हैं यूजुअली जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आपने कहाँ से एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अगर आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है तो कुछ आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे। अगर आपने लॉ किया है तो आपसे कुछ लेबर लॉ से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये सारी तो बातें हो गई। इसके अलावा क्या क्वेश्चंस आते हैं, उसके अलावा क्वेश्चंस आते हैं कि मीडियम क्या होना चाहिए। तो बहुत सारे क्वेरीज आते हैं कि what should be the medium, यानी हमें हिंदी में बोलने का मौका दिया जाएगा या फिर इंग्लिश में बोलने का मौका दिया जाएगा। तो आप ये जान के रखिए कि आपको दोनों में बोलने का फ्रीडम है, ठीक है। आप हिंदी भी ऑप्ट कर सकते हैं, आप इंग्लिश भी ऑप्ट कर सकते हैं। जिस तरीके से आप स्टार्ट कीजिएगा Interview, ऐसा पूछा नहीं जाएगा कि आपका हिंदी, हिंदी में Interview लें या आपका इंग्लिश में। जिस तरह से आप अपना इंट्रोडक्शन स्टार्ट कीजिएगा, गुड मॉर्निंग सर या गुड इवनिंग सर या फिर, अ, मे आई कम इन सर, वहीं से आपका एक टोन बन जाएगा और वहीं से आपका या तो हिंदी में Interview होगा और या फिर इंग्लिश में Interview होगा। यहाँ पे क्या अंतर आ जाता है, जो सिविल सर्विसेज है या फिर आपके जो, अ, CAPF के Exam हैं, तो इन दोनों Exam में जब मैं अपीयर हुआ था तो जो लोग हिंदी में भी बोलना चाहते थे, because they are going to be a group A officers, तो उनसे क्या था कि उनसे जैसे उन्होंने ऑप्ट किया हिंदी में, फिर भी ग्रुप के कुछ कुछ चेयरमैन्स थे, उन्होंने बोला कि आप even though your language is Hindi, लेकिन आप ट्राई कीजिए इंग्लिश में बोलने का, ठीक है। तो उनसे बोला गया कि आप ट्राई कीजिए इंग्लिश में, और बहुत सारे स्टूडेंट्स थे वो बिल्कुल अनप्रिपेयर्ड थे, तो उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ इस एस्पेक्ट में। तो ऐसा नहीं है कि आप मान के चलिए कि हमें तो पूरा Interview हिंदी में ही देना है और शुरू से ही आप पूरा फुल अप्रोच आप हिंदी का ही लेके चले हैं। आपको थोड़ी सी इंग्लिश की भी प्रैक्टिस करके रखनी है, क्योंकि कोई कोई बोर्ड मेंबर्स वो इंसिस्ट करते हैं कि though you don't know English, you try to speak in English, क्योंकि you are going to be a group A officer और आपको इंग्लिश की ज़रूरत पड़ेगी। आपको बहुत सारे ऐसे मीटिंग्स होंगे, बहुत सारे ऐसे चीज़ें होंगी जहाँ पे आपको इंग्लिश में एड्रेस, तो दे ऐसा नहीं है just to judge your personality, they even, they can even ask you to speak in English also. तो आपको उसके लिए भी प्रिपेयर होके जाना है। तो ये दो मीडियम का हो गया। हालांकि जो EPFO का Interview है उसमें ये क्वेरीज नहीं आती है और बहुत सारे जो बोर्ड मेंबर्स हैं they are very comfortable in Hindi और वो हिंदी में ही क्वेश्चंस भी पूछते हैं, लेकिन आपको ये सिनेरियो के लिए उसमें भी प्रिपेयर होके जाना है। और वहाँ हमने देखा कि कैसे बोर्ड मेंबर्स भी कम होते हैं तो Interview टाइम जो ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाता है, और इसलिए आप मान के चलिए जो आपका जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज का Interview फोर्टी मिनट्स का हो रहा है तो आपका ये Interview थर्टी मिनट्स का ही होगा। तो ये तो बेसिक क्वेरीज जो थी वो हमने एड्रेस कर दी। जब आपका Interview हो जाएगा तो आप वापस से इस बिल्डिंग में आएंगे, वहाँ से आप जो आपने अगर बाहर से आए हैं तो आपका जो क्लेम है, रेलवे का जो भाड़ा देती है यूपीएससी, वो आप क्लेम कर सकते हैं। आपने सारे डॉक्यूमेंट्स आपने जो इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट वो कलेक्ट करके आप बाहर जा सकते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं होता है कि आप वहाँ से वापस आएँ और बैठ के यहीं डिस्कशन कर रहे हैं कि अरे सर हम हमसे ये पूछा गया, हमसे वो पूछा गया, वो सारी चीज़ें अलाउड नहीं होती है। आपको वापस आना है, अपना बैग उठाना है और सारा चीज़ लेके वापस जाना है। तो ये सारी बातें हो गई। यूजुअली जो एग्जाम्स होते हैं दो से तीन शिफ्ट में होते हैं। यूजुअली दो शिफ्ट दिया जाता है, एक मॉर्निंग शिफ्ट एक इवनिंग शिफ्ट। लेकिन हमने देखा है कि तीन शिफ्ट में, में भी यूपीएससी ने Interview कंडक्ट किए हैं। तो आप रेडी रहिए, जो शिफ्ट है उस पर आपको टाइम पे पहुंच जाने का। ठीक है, ये तो सारे बेसिक क्वेरीज हमने एड्रेस कर दिए, हमने document verification भी देख लिया, हमने Interview कै, कैसा होता है वो बेसिक आइडिया देख लिया। उसके अलावा जो डिटेल ट्रांसक्रिप्ट्स वगैरह आपको जो चाहिए होंगे वो हम लोग कंपाइल करके आफ्टर Exam प्रोवाइड करवाएंगे Telegram ग्रुप में। तो चलिए, ये तो मैंने बेसिक आंसर्स क्वेश्चंस जो थे वो आंसर कर दिए। इसके अलावा भी अगर आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप video पे कमेंट कर दें, हम लोग उसको आंसर कर देंगे। साथ ही साथ अगर ये आप EPFO या EPFO का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी डेली आ रहे हैं। अगर आप CAPF का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो करंट अफेयर्स का video, Civil सर्विसेज का प्रिपेयर कर रहे हैं तो करंट अफेयर्स के डेली वीडियोस आ रहे हैं, आप उसको एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आया तो आप उसको रेगुलरली फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर से क्वेश्चन आंसर सेशन में of Mission Gurukul in next question answer session. तब तक के लिए धन्यवाद।